आज मैं आप लोगे साथ एक जूस शेक करना चाह रही हूं और वह जूस बहुत ही ज्यादा अच्छा है सो बीमारी का इलाज कर सकता है और मैं एक हफ्ते से पी रही हूं मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि मेरे डियाईपी डायट पर बार बार यही कमेंट आता है कि करीब लोग कैसे अफ़र्ट कर पाएंगे और कैसे कर पाएंगे लेकिन यह जूस हर कोई बहुत इजी से ले सकता है बहुत पैसा नहीं लगेगा तो आज मैं बनाने जा रही हूँ विंटर मेलन का जूस इसको इंगलिस में बोलते हैं हिंदी में इसको बोलते हैं सफेद पेठा यह मैं हाफ काटके रखी हूँ अब मैं इसका स्कीन निकालूंगी और यह सफेद पेठे का जूस यह नहीं है कोई बिमार है तब ही पी सकता कि इसका इसके मैं निकाल दे रही हम और इसको पीना कैसे है खाली पेट पीना है और इसके बहुत सारे फाइदे हैं डाइबिटीस कॉंट्रोल में होता है रहäreके के लिए एच्छा है स्कीन के लिए अच्छा है प्रइग्नलूमन के लिए इसमें कि अधा है दर किसी को बॉलप açıl नीचोह चैसी पेसंद रहता है मॉनिंग में पीने से єटी किड्नी स्टोन के लिए अच्छा है कि और इसताइबल के लिए दियु 막 लेने में भी हर जगें मिल जाता है यहां तो हमेशा मिलता है इसको पीज करके सब्सांच मुकाली हूं होना चाहिए अब में जूस बनाना सुरू कर रही हूँ जूस बनाना ही बनाना है बहुत आइपीन नहीं करना है जूस बनाना के समय यह जूस बन गया है और इस जूस में कोई सूगर सॉल्ट कुछ नहीं डालना है उसको पीना कैसे है धीरे धीरे करके एक बार में नहीं पुरा खतम कर देना है अगर किसी के पास जूसर नहीं है ब्लेंडर में भी जूस बन सकता है चान के अगर मेरा वीडियो आप लों को अच्छा लगता होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक जरूर करिएगा तेंक यू बाई कर दो